नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एकता चौधरी और आप देख रहे हैं sabsetejnews. दोस्तों, गुरुवार यानी कि कल से नवरात्रि पर्व की शुरुआत हो रही है। नौ दिनों तक चलने वाले इस पर्व में माँ दुर्गा के अलग-अलग रूपों की पूजा की जाती है। शारदीय नवरात्रि की प्रतिपदा तिथि को कलश स्थापना के साथ माँ दुर्गा के स्वरूप माँ शैलपुत्री की पूजा अर्चना होती है। बता दें, पर्वत हिमालय राज की पुत्री है शैलपुत्री। शैल का मतलब है पर्वत। पर्वत अडिग है और उसे कोई हिला नहीं सकता। जब हम भगवान की भक्ति का रास्ता चुनते हैं तो हमें भी खुद की तरह पर्वत की तरह अडिग रहना होता है। मन में भी भगवान के लिए अडिग विश्वास होना चाहिए, तभी हम लक्ष्य तक पहुंच सकते हैं। इसीलिए ही नवरात्रि के पहले दिन शैलपुत्री माँ की पूजा की जाती है। माता शैलपुत्री का जन्म शैल या पत्थर से हुआ था, इसीलिए मान्यता है कि नवरात्रि के दिन माँ शैलपुत्री की पूजा करने से जीवन में स्थिरता आती है। आइए जानते हैं माँ शैलपुत्री का स्वरूप और उनकी पूजा विधि के बारे में कुछ विशेष बातें। नवरात्रि के पहले दिन कलश स्थापना के बाद माँ दुर्गा की पूजा की जाती है और व्रत का संकल्प लेते हैं। इसके बाद माँ शैलपुत्री की पूजा की जाती है। उन्हें लाल सिंदूर, अच्छा धूप आदि चढ़ाएं। इसके बाद माता के मंत्रों का उच्चारण किया जाता है। दुर्गा चालीसा का पाठ करें और इसके बाद घी का दीपक और कपूर जलाकर आरती करें। कहते हैं माँ शैलपुत्री को सफ़ेद रंग अधिक प्रिय होता है, इसलिए उन्हें सफ़ेद रंग की बर्फी का भोग लगाएं। साथ ही पूजा में सफ़ेद रंग के फूल अर्पित करें। इतना ही नहीं, पूजा के करते समय सफ़ेद वस्त्र भी धारण कर सकते हैं। इसके बाद भोग लगे फल और मिठाई को पूजा के बाद प्रसाद के रूप में लोगों को बांट दें। जीवन में आ रही परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए एक पान के पत्ते पर लौंग, सुपारी और मिश्री रखकर अर्पित करने से परेशानियों से निजात मिलती है। माँ दुर्गा का पहला स्वरूप माँ शैलपुत्री की पूजा पहले नवरात्रि के दिन की जाती है। इन्हें सौभाग्य और शांति की देवी माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि नवरात्रि के पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा करने से हर तरह के सुख और मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। इतना ही नहीं, माँ शैलपुत्री हर तरह के डर और भय को दूर करती हैं। कहते हैं माँ शैलपुत्री की कृपा से व्यक्ति को यश, कीर्ति और धन की प्राप्ति होती है। माँ दुर्गा के इस रूप में उनके दाहिने हाथ में त्रिशूल और बाएं हाथ में कमल का फूल है। माँ शैलपुत्री का वाहन नंदी बैल है। वो इस पर सवार होकर संपूर्ण हिमालय पर विराजमान करती हैं। इसी कारण उन्हें वृषारूढ़ा भी कहा जाता है। अन्य खबरों के लिए देखते रहें sabsetejnews.